नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पर एक्सेल के अंदर देख रहे हैं, मेरे पास जो है कुछ नंबर्स हैं और यहाँ पर भी ये वाले नंबर्स दिए गए हैं, लेकिन इन दोनों में जो डिफरेंस है वो है इन नंबरों के बीच में स्पेस नहीं है और इन नंबरों के बीच में जो है हर चार डिजिट के बाद जो है एक स्पेस दिया गया है। यदि हमारे पास कुछ इस प्रकार से नंबर हो और हमसे कह दिया जाता है हर चार डिजिट के बाद एक स्पेस दे दिया जाए या फिर हर तीन डिजिट के बाद स्पेस दे दिया जाए, तो उसे हम किस प्रकार से देंगे। तो इसके लिए सबसे पहले मैं जो इसको डिलीट कर देता हूँ। मैं जो है सबसे पहले इसको सेलेक्ट कर देता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा नंबर का। मैं जो यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर देखिए हमारा जो है फॉर्मेट सेल का डायलॉग बॉक्स ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपको नीचे की तरफ दिखाई देगा कस्टम। मैं जो है इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको टाइप के अंदर दिखाई देगा ये बॉक्स है, फिलहाल इसके अंदर जीरो है। मैं जो है इसे डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पर जो है मैं चार बार हैश टाइप कर देता हूँ। अब चार बार जो है मैं हैश टाइप क्यों करूँगा, क्योंकि मुझे जो है हर चार नंबर के बाद जो है एक स्पेस चाहिए, इसलिए जो है मैं चार बार हैश टाइप करूँगा। यहाँ पर जो आप ये नंबर देख रहे हैं, फिलहाल जो मेरे नंबर है बारह नंबर है। आपके कितने भी नंबर हो सकते हैं, चौदह हो, दस हो, कितने भी हो, आप उसके हिसाब से इनमें स्पेस दे सकते हैं। तो यहाँ पर जो है मैं सिंपल चार बार हैश टाइप कर देता हूँ और इसके बाद सिंपल मैं एक स्पेस देता हूँ। फिर से मैं जो है चार बार हैश टाइप करता हूं। इसके बाद मैं फिर से एक और स्पेस देता हूं और फिर से मैं जो है चार बार हैश टाइप करता हूं। यहां पर जो है देखिए मैंने चार बार हैश टाइप किया क्योंकि मुझे चार नंबर के बाद स्पेस चाहिए, और मैंने तीन बार इसे इसलिए करा क्योंकि यहाँ पर टोटल जो नंबर है ये मेरे बारह हैं और इसलिए मैंने जो बारह बार इसे टाइप कर दिया है। यहाँ से सिंपल मैं इसे ओके कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर जो है इन नंबरों के अंदर जो है हर चार डिजिट के बाद एक स्पेस आ चुका है। तो इस प्रकार से जो है आप इसके अंदर स्पेस ला सकते हैं। यदि आप तीन का स्पेस लाने चाहते हैं या दो का, वो भी ला सकते हैं। तो इसके लिए मैं फिर से इसको सेलेक्ट करता हूँ, इस पर जाता हूँ। अभी फ़िलहाल मैं इसके अंदर चाहूँ तो एडिट कर सकता हूँ, लेकिन मैं फ़िलहाल जो है एडिट नहीं कर रहा, फ़िलहाल इसे हटा देता हूँ। यहाँ पर जो है मैं तीन बार हैश टाइप करता हूँ क्योंकि मुझे तीन के बाद स्पेस चाहिए। फिर से मैं स्पेस देता हूँ, फिर से मैं तीन बार लगाता हूँ, फिर स्पेस देता हूँ, फिर से तीन बार देता हूँ, फिर से स्पेस देता हूँ और तीन बार हैश लगा देता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर जो है बारह हो चुके हैं मेरे टोटल हैश, और तीन के बाद मुझे स्पेस चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ पर स्पेस दिया है और सिंपल ओके कर देता हूँ। ये देखिए हर तीन नंबर के बाद जो है स्पेस आ चुका है। तो इस प्रकार से जो है आप जो है एक्सेल के अंदर यदि आपके पास कितने भी नंबर हो उनके बीच में स्पेस दे सकते हैं। यदि आप इन सबको डिलीट करना चाहें तो डिलीट भी कर सकते हैं। मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, नंबर्स पे जाता हूँ और यहाँ पर देखिए ये वाला स्पेस है जो मैंने अभी तीन तीन का दिया था, इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ से मेरा जो है हट चुका है और ओके कर देता हूँ। यहाँ से मैं इसको नंबर में कन्वर्ट कर देता हूँ। तो ये देखिए इस प्रकार से जो है आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।